हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपके लिए टीजीटी पीजीटी हिंदी का practice set लेकर आया हूं, जो कि आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। तो सबसे पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? तो दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, संयुक्त काल। यहाँ पर दोस्तों आपसे यह पूछा जा सकता है कि हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालों में बांटा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा चार कालों में बांटा गया है। कौन-कौन से हैं? आदिकाल, जिसको वीरगाथा काल भी कहा जाता है, भक्ति काल, रीति काल और आधुनिक काल। यहाँ पर दोस्तों मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, साथ में ये बताना न भूलें कि आपने कितने का सही आंसर दिया। हमारा अगला क्वेश्चन है, सारंग ले सारंग चल गई सारंग की ओट, सारंग झीनो पाई के सारंग कई गई चोट, उक्त पद्य में कौन सा अलंकार विद्यमान है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यमक अलंकार। हमारा अगला सवाल है, जुगुप्सा का स्थायी भाव किस रस से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, बीभत्स रस। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा छंद प्रकार नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, दृष्टांत। आपको याद रखना है कि हिंदी के कुछ प्रमुख छंद हैं, जैसे दोहा, सोरठा, चौपाई, रोला, कुंडलियाँ, हर गीत का उल्लाला, सबैयाँ, ये सभी क्या हैं? छंद हैं, लेकिन दृष्टांत कोई भी छंद नहीं है। हमारा अगला सवाल है, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि व अयादि संधि संधि के किस मूल भेद के अंतर्गत आते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, स्वर संधि। यहाँ पर दोस्तों आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि संधि कितने प्रकार की होती हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा संधि तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। हमारा अगला सवाल है, भाषा विज्ञान की दृष्टि से बड़ा ऊ किस प्रकार का स्वर है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, पश्च संवृत। अब यहाँ पर दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ये पश्च संवृत होता क्या है। तो जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का पिछला भाग कार्य करता है उसे पश्च संवृत स्वर कहते हैं, जैसे बड़ा ऊ हो गया। क्योंकि आपको यहाँ पर दोस्तों कभी-कभी होता क्या है कि आपको डेफिनेशन दे देता है और फिर आपसे पूछता है कि ये किसकी परिभाषा दी गई है। हमारा अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ किस भाषा की बोली है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर पूर्वी हिंदी। हमारा अगला सवाल है, कौन सा प्रत्यय हिंदी भाषा में बहुवचन के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। हमारा अगला सवाल है, उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है, यहाँ कुशाग्र कौन सा विशेषण है? तो दोस्तों आपके सामने ऑप्शन है परिमाण बोधक, सार्वनामिक, संख्यावाचक या गुणवाचक। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर गुणवाचक। कुशाग्र विद्यार्थी के गुण को प्रदर्शित करता है, इसलिए हम लोग क्या बोलेंगे कि यहाँ पर गुणवाचक है। हमारा अगला सवाल है, सूरदास के गुरु कौन थे? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री वल्लभाचार्य। हमारा अगला सवाल है, छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यति। आपको याद रखना है कि छंदों को पढ़ते समय जिन स्थानों पर विराम लेना पड़ता है उन विराम स्थलों को हम क्या बोलते हैं? यति कहते हैं। हमारा अगला सवाल है, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार टूट जाएं, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर पूर्ण विराम। हमारा अगला सवाल है, अमरस क्या है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू एक संचारी भाव। हमारा अगला सवाल है, कबीरदास की भाषा कौन सी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर सदुगड़ी। अब आपको याद रखना है कि कबीरदास की भाषा सदुगड़ी अथवा पंचमेल खिचड़ी कहलाती है, क्योंकि सदुगड़ी को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर पंचमेल खिचड़ी भी कहते हैं। तो पेपर में कभी-कभी आ जाता है कि पंचमेल खिचड़ी किसकी भाषा है, तो आपका आंसर हो जाएगा कबीरदास। हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित में क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन आपके सामने है मंदाकिनी, भागीरथी, कालिंदी या फिर सुरसरता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री कालिंदी। आपको याद रखना है कि कालिंदी यमुना का पर्यायवाची है, जबकि आपको मंदाकिनी, भागीरथी, सुरसरता ये सभी गंगा के पर्यायवाची हैं। हमारा अगला सवाल है, सही वर्तनी शब्द का चयन कीजिए। तो दोस्तों इसका चयन आपको खुद करना है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। हमारा अगला सवाल है जो कि आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वधुर्मी का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू वधु प्लस उर्मी। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, भिन्नार्थक शब्द का चयन कीजिए, पावक, अनिल, अनल, कृशानु। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू अनिल। आपको यहाँ पर याद रखना है, पावक, अनल, कृशानु ये अग्नि के पर्यायवाची शब्द हैं, जबकि अनिल वायु का पर्यायवाची है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ऋतु। हमारा अगला सवाल है, भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गरुड़। आपको याद रखना है, व्याल, सर्प, पन्नग ये सभी क्या हैं? भुजंग के पर्यायवाची शब्द हैं। हमारा अगला सवाल है, समुच्चय बोधक को कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, अविकारी। आपको याद रखना है कि दो वाक्यों को परस्पर जोड़ने वाला शब्द समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। हमारा अगला सवाल है, विभु का पर्यायवाची शब्द है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सर्वव्यापक नित्य। हमारा अगला सवाल है, व्यास का विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, समास। आपको याद रखना है कि समास का विलोम शब्द क्या होता है? व्यास होता है। संक्षेप का विलोम शब्द क्या होता है? विस्तृत होता है। और लघु का विलोम शब्द क्या होता है? दीर्घ होता है। हमारा अगला सवाल है, धातु समाग में प्रयुक्त संधि कौन सी है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, दीर्घ संधि। वहीं अगर आपसे पूछता कि धातु समाग में कौन सी संधि विच्छेद होगी, तो आपका आंसर हो जाता धातु प्लस ऊष्मा। हमारा अगला सवाल है, लिपि की आवश्यकता होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, भाषा लिखने में। हमारा अगला सवाल है, हिंदी भाषा की कुल वर्ण लिपियाँ हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, बावन है, जिसमें ग्यारह स्वर हैं और इकतालीस व्यंजन हैं। हमारा अगला सवाल है, अमृता प्रीतम किस भाषा की साहित्यकार है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, पंजाबी। आपको याद रखना है कि अमृता प्रीतम पंजाबी भाषा की प्रमुख साहित्यकार है। इन्होंने रसीदी टिकट नाम से आत्मकथा लिखी है। हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, उर्वशी। आपको याद रखना है कि अंधा युग धर्मवीर भारती ने लिखी थी, पल्लव सुमित्रा नंदन पंत की है, निहार महादेवी वर्मा की है। तो ये रचनाएं आपको यहाँ पर याद रखनी है। हमारा अगला सवाल है, हिंदी कविता को छंदों की परिधि से मुक्त कराने वाले थे। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला।
दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर आप कोई भी यहां पर इम्प्रूवमेंट चाहते हो या आप कुछ भी अलग तरीके से वीडियो बनवाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर वीडियो बनाऊंगा और आपको अच्छी से अच्छी वीडियो देने की कोशिश करूँगा। Thank you very much दोस्तों।